दोस्तों नमस्कार, Hindikunj डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम बात करने चल रहे हैं मुझे भारतीय होने पर गर्व है। मुझे भारतीय होने पर गर्व है जिस देश में हमने जन्म लिया है, जिसका अन्न जल हमारे शरीर को पोषित कर रहा है, जिसकी वायु हमारे शरीर में प्राण वायु बनकर संचरित हो रही है, उससे प्यार करना स्वाभाविक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने देश प्रेम को साहचर्यगत प्रेम कहा है। लंबे समय तक किसी स्थान पर रहने के कारण उस स्थान से प्यार हो जाना स्वाभाविक है। मुझे भारत से प्यार है, अपने भारतीय होने पर गर्व है। इस गर्व का कारण मात्र यही नहीं है कि मैं यहाँ पैदा हुआ हूँ। इस गर्व का कारण अत्यधिक गहरा है। यह मेरा सौभाग्य है कि मैं भारत में पैदा हुआ हूँ। भारत महान परंपराओं का देश है। एक समय था जब इसे विश्व गुरु माना जाता था और ज्ञान पिपासु लोग अपनी प्यास बुझाने के लिए भारत की तरफ खिंचे चले आते थे। नालंदा, विक्रमशिला, तक्षशिला जैसे विश्वविद्यालय शिक्षा के उच्चतम स्तरों को छूते थे। विशालकाय पुस्तकालयों में पुस्तकों का अच्छे भंडार था। सृष्टि के उषा काल में इस पावन धरती पर वेदों की ऋचाएं लिखी गई और जन कल्याणकारी यज्ञों का सुगंधित धुआं वातावरण में फैला। वैदिक ऋषियों ने जिस वैश्विक सृष्टि का परिचय दिया और मानव धर्म का प्रचार किया वह अभूतपूर्व था। मुझे भारतीय होने पर गर्व है क्योंकि आध्यात्मिक क्षेत्र में भी इस देश ने उच्चतम उपलब्धियां प्राप्त की हैं। आत्मा और परमात्मा के संबंधों पर यहाँ गहराई से विचार किया गया है। छह दर्शनों की समृद्ध परंपरा इस देश में विकसित हुई है। जपियों तपियों की इस भूमि पर दधीची जैसे ऋषि ने देव कार्य के लिए अपनी हड्डियां तक दान कर दी। शरणागत की रक्षा के लिए यहीं पर शिवी ने अपने शरीर का मांस बाज को खिला दिया। स्वप्न में दिए गए दान को स्वीकारने वाले राजा हरिश्चंद्र वाराणसी के बाजार में सब परिवार बिक गए। इस देश में पिता की आज्ञा से राजपाट छोड़ देने छोड़ देने वाले, वनों में भटकने वाले राम ने जन्म लिया है। इस देश में प्रहलाद ने भक्ति का आदर्श स्थापित किया। ध्रुव ने बचपन में घोर तपस्या की। यहीं पर भागीरथ मां गंगा को पृथ्वी पर लाने के लिए तपस्या करते रहे। इसी धरती पर शंकराचार्य जी ने धर्म विजय की पताका फहराई और यहीं पर बुद्ध और महावीर की वाणी गूंजी। इस पावन धरती पर सिख गुरुओं ने धर्मोपदेश धर्मोपदेश दिए और यहीं पर संतों की वाणी का प्रचार हुआ। आध्यात्मिकता का कमल जिस धरती पर फतशाह पंखुड़ियों के साथ विकसित हुआ वह देश भारत है और मुझे उस पर गर्व है। मुझे भारतीय होने पर गर्व है। भौतिक क्षेत्र में भी भारत की उपलब्धियां कम महत्वपूर्ण नहीं रही हैं। महाभारत और रामायण कालीन सभ्यता समृद्ध सभ्यता थी। महाभारत में हस्तिनापुर का सौंदर्य अद्भुत था। महाभारत में प्रयुक्त शास्त्रार्थ भौतिक उन्नति के सूचक हैं। रामायण में पुष्पक विमान तक का वर्णन आया है। हमारे यहाँ विमान कला का विकास हुआ था, इसके प्रमाण उपलब्ध हैं। सुदूर अतीत में जिस बृहत्तर भारत की स्थापना हुई थी उसका आधार सांस्कृतिक विजय थी। भारत के व्यापारिक पोत भारत में बना माल लेकर विश्व के चौरासी देशों के बंदरगाहों तक पहुंचते थे। भारत में रेशम, हीरे, जवाहरात ही नहीं, अन्य विलासिता की सामग्री भी निर्यात की जाती थी। विदेशियों ने भारत को कृषि प्रधान देश कहकर यहाँ के उद्योगों की उपेक्षा करने का प्रयास किया। भारत में औद्योगिक विकास का आधार कृषि थी, पर अंग्रेज शासकों ने हमारे उद्योग धंधे नष्ट कर दिए। भारत के कच्चे माल से इंग्लैंड की मिलें चलने लगी। ढाका के मलमल बनाने वाले हाथ काट दिए गए। महीन कारीगरी दिखाने वाले हाथ मील मजदूर के हाथ बनकर रह गए। भारत के प्राचीन ग्रंथों में चौसठ कलाओं का वर्णन विस्तार पूर्वक हुआ है। हमारे यहाँ धातु विज्ञान, विमान निर्माण कला, औषध विज्ञान, भौतिक विज्ञान आदि में असीम उन्नति हुई थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत ने विज्ञान के क्षेत्र में अत्यधिक उन्नति की है। हमारे देश में डॉक्टर, इंजीनियर एवं वैज्ञानिक विश्व में श्रेष्ठ माने जाते हैं। जिस देश में पराधीनता के युग में सुई तक नहीं बनती थी, वहीं पर वायुयान, सबमरीन, कंप्यूटर, अंतरिक्ष की भेदने वाले रॉकेट और उपग्रह निर्मित हो रहे हैं। यहाँ पर परमाणु संयंत्रों से प्राप्त परमाणु ऊर्जा को राष्ट्र निर्माण में लगाया जा रहा है। विशालकाय इस्पात के कारखाने और आश्चर्य में डाल देने वाले विशाल बांध भारत की वैज्ञानिक उन्नति के प्रतीक हैं। मुझे गर्व है कि मैं भारतीय हूँ, क्योंकि विश्व का यह एकमात्र देश है जहाँ पर सर्वधर्म समभाव का आदर्श विकसित हुआ है और प्रत्येक धर्म को यहाँ शरण मिली है। धर्मनिरपेक्षता को भारत ने अपना कर अपनी प्राचीन परंपरा को ही पुष्ट किया है। भारत की प्रजातांत्रिक शासन व्यवस्था विश्व में सबसे बड़ी है। हजारों वर्षों पूर्व यहाँ पर प्रजातंत्र का जन्म हुआ था। गांव में पंचायत प्रणाली पर्याप्त प्राचीन है और यह पूरी तरह से प्रजातांत्रिक है। मुझे भारतीय कहलाने में गर्व का अनुभव होता है, क्योंकि भारत एक भूमि का टुकड़ा भर ही नहीं है, एक समृद्ध एवं प्राचीन विरासत का नाम है। भारत में ऊपरी तौर पर भले ही विभिन्नता दिखाई देती हो, परंतु एक भारतीय संस्कृति की धारा में हम सबको बांधे हुए हैं। भारत की समस्या अनेक है, परंतु भारत में उन पर विजय पाने की क्षमता है। भारत आज एक मजबूत देश है जिस पर सारे विश्व की नजरें लगी हुई हैं। विश्व शांति में गुट निरपेक्ष आंदोलन को जन्म हमने ही दिया है और पंचशील का सिद्धांत यहीं पर जन्मा है। भारतीय समाज की अनेक बुराइयों से भी मैं परिचित हूँ। भारत के सम्मुख खड़ी चुनौतियों का भी मुझे ज्ञान है। भारत एक संक्रमण काल से गुजर रहा है। भारत का भविष्य उज्जवल है। भारत का अतीत गौरवपूर्ण था, भारत का वर्तमान संघर्षपूर्ण है और मुझे भारतीय होने पर गर्व है। धन्यवाद।
दोस्तों, Hindikunj चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।